हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने एजुकेशनल चैनल में। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि एक एनालॉगी का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि जो एनालॉगी के आप कह रहे हैं कि APS एग्ज़ाम के लिए एनालॉगी की कुछ प्रैक्टिस करा दीजिए, तो एनालॉगी की कुछ मैं क्वेश्चन लेकर आया हूँ। तो पहला क्वेश्चन देखिए कि कप लिप, ठीक है, कप जैसे रिलेटेड है लिप से, तो बर्ड का क्या रिलेटेड होगा? बुश, ग्रास, फॉरेस्ट और बीक। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो काफ़ी इजी क्वेश्चन आपको लगेगा कि जैसे हम कप को यूज करते हैं, ठीक है, आ, कप में ड्रिंक अगर हमें लेना है, कोई भी कप में कुछ बेवरेजेस हम पी रहे हैं तो लिप के सहायता से पीते हैं। ठीक है, ऐसे ही अगर बर्ड की बात करें तो बर्ड को अगर कोई चीज़ चाहिए, ठीक है, बर्ड ने अगर दाना चुगना है तो वो किसकी सहायता से करेगा? तो वो है बीक। जी हाँ, एकदम सही आप जा रहे होंगे, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उसको उसकी चोंच है, इंग्लिश में कहते हैं उसे बीक, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका डी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए कि फ्लो रिवर, ठीक है, सेकंड देखिए फ्लो रिवर और स्टेगनेंट। जैसे कि अगर आप नदी का पानी देखें तो वो फ्लो में जाता है, ठीक है, यानी कि उसमें एक स्पीड होती है। तो इसमें देखिए कि स्टेगनेंट क्या होगा। अब इसमें देखिए स्टेगनेंट क्या होगा, रेन का वाटर, नो, स्टीम या कैनाल, तीनों ही रनिंग है, ये भी फ्लो में आएंगे, लेकिन जो पूल का पानी है वो स्टेगनेंट होता है। ठीक है, तो राइट आंसर हो गया आपका सी। नेक्स्ट देखिए कि पॉ कैट हूफ सिमिलर टू, जैसे पॉ रिलेटेड है कैट से तो हूफ किससे रिलेटेड होगा? तो पॉ मीन्स आपको पता है कि पंजे होते हैं, ठीक है, अगर पंजे रिलेटेड हैं बिल्ली से तो हूफ यानी कि खुर इनमें से किस में पाया जाता है? तो खुर यानी कि हूफ पाया जाता है आपका हॉर्स में। बाकी आप देखें तो लायन, लैम्प, एलिफेंट, ये it is similar of paw river, but hoof is related to horse, so right answer is D. कि ऑर्निथोलॉजिस्ट, बर्ड आर्कियोलॉजिस्ट, ठीक है, जैसे ऑर्निथोलॉजिस्ट जो है बर्ड की स्टडी करता है, तो आर्कियोलॉजिस्ट किससे रिलेटेड है? ठीक है, तो archaeology mainly bird, study of bird कहा जाता है आर्कियोलॉजी। तो आर्कियोलॉजिस्ट इसमें किससे रिलेटेड होगा? तो आर्कियोलॉजिस्ट रिलेटेड होगा आर्कियोलॉजी से। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, C is the right answer. अगला देखिए कि पीकॉक इंडिया बियर कहाँ से? तो पीकॉक आपको पता है कि हमारा नेशनल बर्ड है, यानी कि इंडिया का नेशनल बर्ड है पीकॉक। तो बियर मैं आपको बता दूं कि नेशनल एनिमल है रशिया का, तो आपका सही आंसर हो जाएगा सी। तो इस तरह के काफ़ी एनालॉगी क्वेश्चन बनते हैं आपके एग्जाम में। नेक्स्ट देखिए, रीज़न रिलेटेड है S F P T P O, तो थिंक किससे रिलेटेड है इन चारों ऑप्शन में से? तो रीज़न के आर में, ठीक है, अगर हम लिखें R E A S O N, reason S F B T P O. आप अगर अल्फ़ाबेटिकली जाएं, ठीक है, कई तो बहुत सिंपल दिए रहते हैं, जैसे इसमें दिया गया है कि अगर आप आर में प्लस वन करेंगे तो S E plus one F, अगर आप सभी में प्लस वन करेंगे, ठीक है, R E S O N, फिर से लिख देता हूँ, कट हो गया था, रीज़न और S F B T P O, ठीक है, आर प्लस वन एस, फिर ई में प्लस वन एफ, ठीक है, ए के बाद बी आता है, एस एस के बाद टी, तो सब में प्लस वन हो रहा है। यहाँ पर जो ट्रिक हो रही है यूज़ वो प्लस वन की है, तो ऐसे टी में प्लस वन यू आ जाएगा। अब यू हमें तीन ऑप्शन में दिया गया है, ठीक है, अभी स्थिति क्लियर नहीं है कि हमें कौन किसमें सही में जाना है, लेकिन अब एच में अगर हम जाएंगे तो एच के बाद आता है आई, तो आई जो है केवल इस ऑप्शन में, बाकी किसी में नहीं है, तो आप सीधे बी को सही कर सकते हैं, ठीक है, बाकी करने की आवश्यकता ही नहीं है, फिर भी आप तसल्ली के लिए अपनी कर सकते हैं, लेकिन टाइम मैनेजमेंट के हिसाब से बहुत जल्दी अगर आपको आंसर करना है तो B is the right answer. वैसे आई के बाद जे आता है, एन के बाद ओ, के के बाद एल, तो ये आपका उत्तर एकदम सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन, डायमंड एंड कोरंडम किससे रिलेटेड होगा? जैसे कार्बन, आपको पता है कि डायमंड जो बनता है वो कार्बन से बनता है, तो जो कोरंडम है वो बनता है आपका रूबी से, ठीक है, तो राइट आंसर हो गया हमारा बी। एक और इंटरेस्टिंग आपका एनालॉजी का क्वेश्चन है, नेशन एंड टी ओ, यानी कि A N T I N O से इसको देखिए तो ऐसे ही हंगरी किससे रिलेटेड होगा इनमें, ठीक है। बहुत ईजी क्वेश्चन होते हैं फ्रेंड्स ये, इनको आपको थोड़ा सा ध्यान देना होता है, पहली बार अगर कर रहे होंगे तो थोड़ा कन्फ्यूजन होता है, लेकिन अगर आप करते रहेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो नेशन में देखिए, ठीक है, कि एन ए और इन दोनों के जो स्थान है वो चेंज किए गए हैं, एन ए की जगह फिर ए एन कर दिया गया है, ठीक है, ए को इधर एन को इधर कर दिया गया है, ठीक है, ऊपर वाले से देखिए तो आप ध्यान से। फिर टी आई दोनों में सेम है, टी आई इसमें भी है, टी आई में है। फिर ऑन का, ठीक है, ऑन का एन ओ कर दिया गया है, तो यहाँ पे भी चेंज हो गया है, ओ इधर आ गया है, एन इधर आ गया है, ठीक है। तो ऐसे ही आप हंगरी में देखिए, अब, अब इसको हंगरी में करके देखते हैं, H U N G R Y, तो एच यू के स्थान आपस में रिप्लेस करके यू एच हो जाएगा, ठीक है। वैसे तो आपको आंसर मिल गया होगा, ठीक है, क्योंकि यू एच से ही समझ में आ गया कि ये बी आंसर है हमारा। फिर भी हम आगे बढ़ेंगे, एन जी, फिर आर वाई का पोजीशन चेंज करना पड़ेगा ओ एन की तरह, ठीक है, तो यहाँ पर why are हो जाएगा, तो हमारा सीधे सीधे आंसर हो गया बी, ठीक है। आर्किटेक्ट की अगर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन में, बिल्डिंग से रिलेटेड है, तो स्कल्प्टर किससे रिलेटेड होगा, ठीक है। तो आपको पता है कि आर्किटेक्ट जो होता है वो बिल्डिंग बनाता है, एक आर्किटेक्ट, तो स्कल्प्टर यानी कि जो हस्तशिल्प है, ठीक है, शिल्पकार है, वो क्या बनाएगा, मूर्ति बनाता है, तो statue is the right answer, D is our right answer. ऐसे ही नेक्स्ट है आई, मायोपिया, टीथ, जनरली आप लोगों को पता होगा साइंस के विद्यार्थी जो हैं कि आई की डिजीज़ होती है मायोपिया, ठीक है। तो ऐसे ही टीथ की डिजीज़ होती है पायरिया, तो ए इसका सीधा सीधा सही उत्तर हो जाता है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा कैटरेक्ट भी दिया गया है, लेकिन ये आई डिजीज़ से रिलेटेड है, ठीक है। तो इसी तरह से अदर डिजीज़ भी जो है टीथ से रिलेटेड नहीं है, इसलिए पायरिया यहाँ पर बेस्ट आंसर हो जाएगा हमारा, A is the right answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन भी अक्सर आता है आपके एग्जाम में कि कॉन्फ्रेंस, चेयरमैन और न्यूज़पेपर, ठीक है। जिस तरह से मैं आपको बता दूं कि कॉन्फ्रेंस की जो हाईएस्ट अथॉरिटी होती है वो होती है आपकी चेयरमैन, या चेयरमैन होता है, चेयरपर्सन होते हैं। ऐसे न्यूज़पेपर की जो हाईएस्ट रैंक है वो होता है उसका एडिटर, ठीक है। D is the right answer.
अगला है सेफ सिक्योर प्रोटेक्ट। तो नेक्स्ट एग्जांपल में देखिए, जैसे सेफ और सिक्योर एक मीनिंग है, ठीक है। सेफ माने भी सुरक्षित या सिक्योर करना भी सुरक्षित करना, दोनों का एक ही मीनिंग है। ऐसे प्रोटेक्ट किससे रिलेटेड होगा, तो प्रोटेक्ट भी रिलेटेड है गार्ड से, ठीक है। सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। जैसे इन दोनों का सेम मीनिंग है वैसे ही प्रोटेक्ट और गार्ड का सेम मीनिंग है। नेक्स्ट है मास्टर का O C U V G T labour का क्या होगा, ठीक है। तो अगर मास्टर की मैं बात करूं और इसको हम लिखें M A S T E R O C U V G T, ठीक है। तो M N O plus two यहाँ पे भी हो रहा है, A P C plus two, ठीक है। कभी भी आप जिससे काउंट करते हैं उसको इसमें काउंट किया जाता है, कभी भी ऐसे मत कीजिएगा कि ए प्लस वन सी ऐसे आ जा रहा है, तो आपको हर सीक्वेंस में ध्यान रखना पड़ेगा। लेकिन जहाँ से स्टार्ट करेंगे वहीं से करेंगे तो आपके लिए ईजी रहेगा। ऐसे S T U plus two, तो सब में प्लस टू हो रहा है, ठीक है। अब हम लेबर को देख लेते हैं, ले P O U R plus two L M N, ठीक है, एन तो चारों में है, बी सी एन सी, तो यहाँ पे ये हमारा सीधा उत्तर आ गया, ठीक है। बी फिर एल ए बी, ठीक है, बी सी डी, तो हमारा ये उत्तर बिल्कुल सही, आंसर इज ए. अगला है माइक्रोफोन लाउड माइक्रोस्कोप। तो आपको पता है कि जो माइक्रोफोन है वो आवाज़ को आपकी लाउड करता है, साउंड को बढ़ाता है, ठीक है, आवाज़ क्लियर आती है माइक्रोफोन से। ऐसे ही माइक्रोस्कोप क्या करता है, माइक्रोस्कोप आपको पता है कि बहुत ही स्मॉल ऑर्गेनिज्म को, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को देखने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ये करता है आपका मैग्नीफाई, तो माइक्रोस्कोप मैग्नीफाई के लिए यूज़ होगा, तो C our right answer. Next है मेल्ट लिक्विड फ्रीज। जैसा आपको पता है कि अगर मेल्ट होगा, ठीक है, कोई भी अगर बात करें हम ठोस की, सॉलिड अगर मेल्ट होता है, ठीक है, तो लिक्विड बनेगा, लेकिन जब फ्रीज हो जाएगा तो उसका वाइस वर्सा क्या होगा, सॉलिड। तो C is the right answer. तो ये थे कुछ लेवल वन के क्वेश्चन। तो आगे आपके लेवल टू के क्वेश्चन मैं लेके आऊँगा जो थोड़े और कठिन होंगे, ठीक है, कंपैरिजन में। ये थोड़े इजी क्वेश्चन थे, लेकिन मैंने सबको ध्यान में रखना है कि बिगनिंग से तो क्वेश्चन इसमें कुछ सरल भी लगे होंगे आपको, कुछ अच्छे क्वेश्चन वैसे ये हैं जो एग्ज़ाम में आते हैं, कुछ इस तरह के दो चार क्वेश्चन तो आ ही जाएंगे आपके एग्ज़ाम में जो बहुत ईजी होंगे। और लेवल टू के क्वेश्चन के लिए भी आप लोग रेडी रहेगा। ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, अपने कमेंट दीजिएगा। पहली बार चैनल से आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा किसी भी TEACHING EXAMS की अगर आप तैयारी कर रहे हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स।